जब आप अपना फेसबुक अकाउंट क्रिएट करते हो उस टाइम पर बहुत कम फॉलोवर्स होते हैं, रील्स वगैरह वीडियो वगैरह कुछ भी उस पर वायरल नहीं होता है, तो ऐसे में कौन आपके अकाउंट को हैक करेगा। लेकिन जब आपका अकाउंट ग्रो कर जाता है, अच्छे खासे फॉलोवर्स हो जाते हैं, रील्स वायरल हो जाता है, वीडियो वायरल हो जाता है, उस पर आपके अच्छे खासे पेज भी ग्रो कर जाते हैं जिनसे आप अच्छा खासा पैसा कमाना स्टार्ट कर देते हो। ऐसे में आपका फेसबुक अकाउंट हैकरों की नज़र में आ जाता है या आपके क्लोज फ्रेंड ही आपके अकाउंट को हैक कर लेते हैं, because आपने सिक्योरिटी नहीं लगा रखा है, आपकी मेहनत बर्बाद हो जाती है। तो आज के आज अभी के अभी अपने फेसबुक अकाउंट पर A to Z security on कर लीजिए। इसके बाद आपके अकाउंट को कोई भी हैक नहीं कर पाएगा, नहीं तो आपका कोई क्लोज फ्रेंड, इसके अलावा कोई बड़े से बड़ा हैकर भी नहीं। तो कैसे करना है, देखिए सबसे पहले आपको फेसबुक को ओपन करना है। जैसे ही आप फेसबुक ओपन करते हो, यहाँ पर साइड में आपकी प्रोफाइल फोटो आती है, थ्री आइकन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। Then देखो सबसे ऊपर सेटिंग्स आ रही है, आप यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर आ सकते हो, अदरवाइज आपको नीचे स्क्रॉल करके ये ऑप्शन नहीं आ रहा है, सेटिंग एंड प्राइवेसी लिखा रहा है, इस पर क्लिक करके अगेन सेटिंग्स पे क्लिक करके आप यहाँ पर आ सकते हो। यहाँ पर लिखा है see more in account centre, इस पर आपको क्लिक कर देना है। Then यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल करके पासवर्ड एंड सिक्योरिटी लिखा आएगा, इस पर आपको क्लिक करके टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन पे क्लिक कर देना है। Then यहाँ पर आपको अपने फेसबुक प्रोफाइल को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर ये आपसे आपकी प्रोफाइल का पासवर्ड मांगेगा, आपके याद नहीं है, ये दो वीडियो देख के आप अपना पासवर्ड पता लगा सकते हो, दोनों वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में लास्ट में मिल जाएगी। यहाँ पर पासवर्ड फिल करके आपको इजीली नेक्स्ट कर देना है, मैंने भी कर दिया है। इसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। सबसे पहला यहाँ पर लिखा है ऑथेंटिकेशन ऐप, आप किसी ऐप के थ्रू अपनी सिक्योरिटी लगा सकते हो। तो इसको कैसे ऑन करना है, आज तक आपसे किसी ने ऑन नहीं कराया है, मैं करा रहा हूँ। तो सिंपली ऑथेंटिकेशन ऐप पे क्लिक करके आपको ऐसे नेक्स्ट कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट करते हो तो यहाँ पर आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। फर्स्ट ये आपसे बोला है कि आपको एक ऐप डाउनलोड करना है जिसका नेम है गूगल ऑथेंटिकेशन ऑथेंटिकेटर, ठीक है, ये वाला। ये कहाँ पर मिलेगा, ऐप स्टोर प्ले स्टोर पर अवेलेबल होगा। तो आपको ऐसे बैक कर देना है। Then आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर ओपन कर लेना है या ऐप स्टोर ओपन कर लेना है। तो इजीली यहाँ पर मैं ऑन कर लेता हूँ। Then यहाँ पर आपको सर्च करना है गूगल ऑथेंटिकेटर, ये आ गया एप्लीकेशन, ठीक है, ये वाला एप्लीकेशन। इसको आपको ऐसे इंस्टॉल कर लेना है। जैसे ही इंस्टॉल कर लेते हो then आपको ओपन करना है। जैसे ही आप ओपन करते हो फर्स्ट टाइम में आपके सामने इस ऐप में ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर ऐड आ रहा है, इसको आपको क्लोज कर देना है। तो सबसे पहले आपको इंग्लिश कुछ भी लैंग्वेज अपनी सिलेक्ट कर लेना है। Then मैंने राइट कर दिया है। इसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट करना है और नेक्स्ट करना है। यहाँ पर लिखा है गेट स्टार्टेड, इस पर आपको क्लिक कर देना है। Then यहाँ पर लिखा है रीड this the guide, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप किसके लिए करना चाहते हो, यहाँ पर मैं करता हूँ फेसबुक के लिए। यहाँ पर मैंने फेसबुक को सिलेक्ट किया। Then इसके बाद यहाँ पर लिखा है कुछ इस तरीके से, ये सब आप रीड करना चाहो तो कर सकते हो, अदरवाइज़ आपको करना क्या है, यहाँ से हमें एक कोड चाहिएगा, आपको गोट it कर देना है। Then यहाँ पर आपको ऐड अकाउंट नो पे क्लिक करना है। Then यहाँ पर इस स्कैन क्यू आर कोड आ रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है और जो ये परमिशन लेता है वो आपको दे देना है। अब यहाँ पर गाइज हम कोड कहाँ से लेकर आए, तो मेरे को क्या करना है, मेरे को बैक करना है। Then यहाँ से मैं कोई कोड लूँगा, तो अपलोड फोटो पे आपको क्लिक करना होगा। तो इससे पहले हमें क्यूआर कोड लेकर आना होगा, आपको फेसबुक में आ जाना है। क्यूआर कोड देखो ये रहा यहाँ पर, ये व्यू कोड हो गया, कॉपी की आप की भी ले सकते हो, क्यूआर कोड आप यहाँ से ले सकते हो, ये हो गया है। अब इसका मैं यहाँ से इजीली स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ, ले लिया मैंने। देन आपको यहाँ पर इस ऐप में आ जाना है, यहाँ पर सबसे नीचे अपलोड फोटो आ रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। देन इसको ऐड को स्किप कर देना है, मैंने यहाँ पर लीव एनीवे कर दिया और यहाँ से ये क्यूआर कोड ले लिया है। अब देखिए गाइस, यहाँ पर मेरे को एक कोड दिया गया है, इस कोड को मेरे को कॉपी कर लेना है। तो कोड आपको वहाँ पर दिया गया है, वो कोड आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है, देन आपको नेक्स्ट कर देना है। अब जैसे ही आप नेक्स्ट करते हो तो आपका जो ये सिक्योरिटी है वो ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो two factor authentication is on, then आपको डन कर देना है। देन सेकंड आपको ऑन करना है टेक्स्ट मैसेज। टेक्स्ट मैसेज पर आपको ईजिली क्लिक करना है। जैसे ही आप टेक्स्ट मैसेज पर क्लिक करोगे, अब यहाँ पर आपको अपना वो फ़ोन नंबर ऐड करना है जो आपका पर्सनल है। और ध्यान रहे, जब भी आपके फेसबुक अकाउंट को कोई भी phone number, email ID, password देकर लॉगिन करेगा तो सबसे पहले इसी नंबर पर टेक्स्ट मैसेज में आपको एक कोड आएगा और वो कोड देने के बाद ही लॉगिन कर पाएगा, अदरवाइज नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पर आपको बहुत ध्यान से फ़ोन नंबर देना है, मैं दे देता हूँ, आप भी दे दीजिए। यहाँ पर मैंने अपना फ़ोन नंबर दे दिया है, देन आपको नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट करते हो आपके सामने एक कन्फर्मेशन कोड का ऑप्शन आएगा। जी आपको एक कोड आएगा, एंटर कोड टेक्स्ट मैसेज में, वो कोड आपको यहाँ पर फिल कर देना है। मेरे को आ गया है तो मैं यहाँ पर उसको फिल कर देता हूँ, इस तरीके से कर दिया। देन आपको नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट करते हो तो आपका टेक्स्ट मैसेज वाला भी सेटिंग ऑन हो गया है, इस तरीके से आप देख सकते हो। देन आपको डन कर देना है। इसके बाद है सिक्योरिटी कीज़, आपके पास नहीं होगा मेरे को पता है। सिक्योरिटी कीज़ क्या होता है देखो मैं आपको बताता हूँ। इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे ये कुछ ऐसी दिखती है, आपके मोबाइल से कनेक्ट हो जाती है और ये की आपको बहुत ज़्यादा संभाल के रखनी पड़ती है। सिक्योरिटी की आपको फ्लिपकार्ट, अमेज़ोन वगैरह आप ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हो या आपके ऑफलाइन मार्केट में मिल जाएगी। ये होती है इस तरीके से। इसके बारे में आप और ज़्यादा जानना चाहते हो तो ये नीचे लिखा है what is a security key, इसके बारे में आप सब कुछ रीड कर सकते हो। भाई अगर आपके पास है तो आप इसको इस यहाँ पर रीड करके ईजिली इसको ऐड कर पाओगे। बहुत ही ज़्यादा आसान है, बस कनेक्ट करना होता है, बस हो जाएगा। तो भाई ये बहुत ज़्यादा मतलब इम्पोर्टेंट होती है। अगर आप चाहते हो आपका फेसबुक आईडी बहुत बड़ा है तो भाई लगा सकते हो, इसको ख़रीद सकते हो। ये कम से कम ऐसे आएगी पाँच हज़ार रुपये के करीब की आती है। ब्लूटूथ से इसका कनेक्शन होता है, कनेक्ट होके। तो गाइस ये होती है सिक्योरिटी कीज़, जिसका प्राइस आठ हज़ार के आसपास है। यहाँ पर देखो, ये अगर आप लेना चाहते हो भाई परचेस कर सकते हो, मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा। अगर आपका बजट है, आपका अकाउंट ज़्यादा बड़ा है तो भाई कर सकते हो। और कनेक्ट करना, इसको लगाना, मतलब ऐसे कनेक्ट कर दोगे और उसमें फिंगर होता है, वो फिंगर दे देना है, बस आपका ये ऑन हो जाएगा, इस तरीके से रजिस्टर हो जाता है। तो भाई इसमें आपको अगर करना है कर सकते हो, मैंने आपको सब कुछ बता दिया इसके बारे में। बाकी इतनी सिक्योरिटी भी बहुत ज़्यादा है, कोई नहीं हैक कर पाएगा विदाउट कोड के, ठीक है। इसके बाद आपको बैक करना है, बैक करना है। यहाँ पर देखो नीचे लिखा है लॉगिन अलर्ट्स, इस पर क्लिक करके यहाँ पर अपने प्रोफाइल पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपको इन ऐप नोटिफिकेशन को ऑन करना है, ईमेल को ऑन करना है, जितनी भी ईमेल फ़ोन नंबर वगैरह आपके लगे हुए हैं उन सबको ऑन कर देना है। अब आपके फेसबुक को कोई भी लॉगिन करेगा तो आपके पास आपकी फेसबुक नोटिफिकेशन में और इन ईमेल पर एक इस तरीके से इंटरफेस आएगा जिसमें आपको अप्रूव करना होगा। अगर अप्रूव करोगे अगले मोबाइल में लॉगिन होगी आपकी आईडी, अगर अप्रूव नहीं करोगे वहाँ पर डिनाई करोगे तो लॉगिन नहीं हो पाएगी। इसका ये काम होता है। आई होप आप लोगों ने दो सिक्योरिटी ऑन कर दिया है कि आपके पास नहीं है इसलिए थर्ड नहीं लगा पाए, टू भी काफ़ी है, इससे भी आपका अकाउंट सेफ रहेगा। और ज़्यादा सेव करना है तो की परचेस कर लीजिए, पाँच हज़ार से ऊपर की आएगी, इससे कम की नहीं आएगी। आई होप आप लोगों की समझ में आ गया होगा। वीडियो को यहीं पर एंड कर देते हैं। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को और पे प्रेस कर देना ऐसी और वीडियो देखने के लिए।